दोस्तो आज हम घूमने जा रहे हैं मैडम कब से बोल रही मुझे घुमाते नहीं हो आप मैं आज इसे सार्दा नहर दिखाऊंगा और आगे कुछ और भी पुल है जो उन्हें भी दिखाऊंगा तो बने रही है हमारी वीडियो के साथ आप चलो दोस्तों आपको दिखाते हैं दोस्तों यह मेरा गाउं है और गाउं से निकलते ही मेरे घर के आगे लबक 100-200 मीटर पर ही जंगल शुरू हो जाता है दोस्तों रजम से इनाला नालों में जगाउं का पानी काफी आलों का पानी आपसे आपसे आजाता है कि इसके कानाड काफी कीचड़ हो जाती हमारे सर्षंद लगबक 20-30 किलोमेटर पर से सार्धा नहरे जोंग आगे चलके आपको दिखाएंगे तो बने रहे हमारे वीडियो साथ यह को फास्ट कर देते हैं दोस्तों कि दोस्तों यहां पर ऐसा जोबी तैना आप है कि आगे नेपाल का बॉर्डर पड़ता है देखो दोस्तों हम साधन है पहुंच चुकिए कि देखो दोस्तों यह नहीं काफी बड़ी है और आपको आगी चाहिकर और दिखाते हैं है है लोग दोस्तों फाइनली लाल कोटी पहुंच चुके हैं अब आपको दिखाते हैं यह देखो यहां का दिरिस्ट काफी अच्छा दिरिस्ट है दोस्तों यह देख सकते हैं यह हमारी यहां पर लाल कोटी हमारे से लगबग दो से तीन किलोमेटर के आसपास है यह सार्दा नहर है जो टनकपूर से काली नदीश से बनके यहां पर सार्दा नहर आती है इसलिए हमने सोचा कि आज हम विलॉग बनाएंगे इसलिए हम यहां दाल को देखने के लिए अपने हज़रां से का हमें घुमा के लाइएगा इसलिए यहां से जंगल पार करते ही है नैपाल है दोस्तों पार प्लाइबग 10 से 15 किलोमेटर के आसपास होगा इस जंगल उसके ब है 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 दोस्तों अब आप लोग इसको आगे दिखाते हैं देखाते हैं आगे अब आपको दिखाते हैं जो इस नहर की नीचे से पुल गया है यह देखो दोस्तों कि आप लोगों को दिखाते हैं जो देखो दोस्तों यह फुल मेर के नीचे से है तीन है कि इस देखो दोस्तों तीन चेद है यहां पर अज़िए है तुम ही रहो है तुम ही रहो ना पानी दोगी रहेगो देखो दोस्तों उस तरफ का दिख रहा है अगर आप इस रस्ते भी उस तरफ जा सकते हैं लेकिन रस्ते में पानी है काफी आपको यह आ रहा होगा तो दिखा देती आपको को यह रहा है उदर से इससे बहुत से लोग उस तरफ बाले यहां से भी आ जाते हैं क्योंकि अगर वो हमने जो आगे पुल दिखाया था वो पुल काफी दूर है अगर वो गुंदना घोमेंगे तो उन्हें काफी टैम लग जाए इस विज़े से वो शॉट कटी इसी पुल कि उस्तिे पहलें जाते हैं इसमें ज्याधा पानी नहीं रहेता है वैसे हलकलका पानी घुटनों से नीचे रहता है अब मैसा पानी है लग आगवा काफी पुछ यह चाहкое rozp और आपको आगे का एक और पुल देखाएंगे धनिया पुल देखो दोस्तों यहां पर काभी पार्टेगों की चलती रहती है हमेशा मेरी मैडम ने भी ने देखा था आज उसने पहली बार देखा यह पुल मैंने बोलता था मिसा कि एक साधन है रहा है उसके नीचे से भी एक पुल है तो यह कहते थी पुल नीचे से कैसे हो सकता है लेकिन यह पुल सायद उस पार का पानी इस पार निकालने के लिए बनाया गय आए मेरे हिसाब से तो आधे देखो दोस्तों हम आगए फाइनली उपर कर रहे हैं दोस्तों पाटियां कर रहे है काफी लोग सब लोगों को है पीक्रिस्मस कर दो कर दो कर दो अब दोस्तों मनूख अब दरगया पुलते से या का धनैययू पुल नहें होता है, दरगया पिलकी, मैं फ़िण मेन dopamine कॉल है!.. पुल ना नीचे से वह भी नहीं कहा था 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 यहां रोड़ कापी है कि यहां दोस्तो हम आपको बताया था जो कि हम धनिया पुल जा रहा है और देख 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 दनुस की तरह है इसका कार इसलिए धनिया पुल बोलते हैं अब आपको दिखाते हैं वह दोस्तों यह भी कावी पराना है जमाने का बना हुआ है यह है जमाने में तो बनाना नौम की नहीं है यह देखो दोस्तों और इसके उपर भी मैंने बहुत पुरानी एक कायवत है यहां की बोलते हैं कि एक बार कोई चोड के था जो उसे पकंड़ने के लिए उन्हें कापी पुलिस आगी थी और पुलिस इसके जो बीच बीच जो रस्ता आपको दिख रहा है यहां पर खड़ी ह अच्वी हिसे निकले लेकिन उसने में बाईक नहीं से चड़ा दी थी और उस पर लेचल गया था यह काफी भयानक है अदिदेखो दोस्तों आज अपर आपको दिखाएंगे इसको उपर चड़के कि देखो दोस्तों आव आपको उपर चाड़के दिखाएंगे आपको ऊपर चड़के दिखाएंगे देखो दोस्कों एक काफी अरे अब बहुत ही भयानक लग रहा है हवा आरे हैं सुरू हो गई है देखो दोस्कों अब हम ऊपर आच चुके हैं आप नीचे देख सकते हैं वह दर किरन लेकिन डर लग रहा है दोस्तों काफी और देखो दोस्तों अब आपको लग रहा होगा हम उपर आगए काफी अभी तो और उपर चलना है को दोस्तों काफी बयानक लग रहा है डर लगता है यह पुल जब आएंगी यहां पर आपको काफी डर लगेगा दोस्तों बहुत तो मैं अपनी आपके वज़े यह से उपर चड़ चुका हूं मैंने का दोस्तों के लिए चड़ना चाहिए उपर लेकिन आप वैसे यह गलत है चड़ना मेरी मैडम नीचे है और मैं काफी लगवक तीन से चार मंजलू पर पहुंच चुका हूं और यह पुल बतानी बनाया किस परपच के लिए था यह देखो दोस्तों हम अब बिल्कुल टॉप पे पहुंच चुके हैं कुछ टॉप की सैल पी लेंगे और फिर चलते बनेंगे दोस्तों वह देखो दोस्तों काफी अब टॉप कुछ दोस्तों फाइनली मैं उपर कुल टॉप पहुंच चुका हूं इस पुल के और मुझे काफी डर लग रहा है काफी डर लग रहा है दोस्तों मैं कुछ काफी डर लग रहा है तीन से चार मंजल के आसपास यह पुल है और यह बनाया पता नहीं किस के लिए था मुझे नहीं पता लेकिन अगर आप आएं तो प्लीज इसके उपर ना चड़े कि मैं चड़ तो गया हूं लेकिन उतरने में बहुत ही डर लग रहा है देखो दोस्तों आप देख सकते हैं काफी हुचाई है अगर लग रहा है दोस्तों को अगर आप अब को मैंने बताया था कि आपको दनियाप पुल दिखाऊंगा लेकिन रखोव दोस्तों के वज़े से रमने थोटा मेरी मेडम में भी नहीं देखा है इस वज़े दोस्तों निची जा रहे हैं हुआ है अब निची जा रहे हैं दोस्तों मैं मैं जिस्टाम मत करतो नीचे आने वाले हैं पोहा चुके नीचे ये देखो दोस्तों नीचे पोहूँ चुके आरें सैंते ओपर का भी हवा आ रही है तूर रही है तुपर रहे हैं कि दोस्तों हम इस पुल के उस बार से इस बार भी आच चुके हैं लेकिन हवा निकल गई थी विल्कुल हवा निकल गई थी कि यहां पे दोनों तरप काफी अच्छा वह अभी आपको और दिखाएंगे कि यहां पर लोग हमेशा आते रहते हैं देखने के लिए इस वज्जिय दोस्तों यह देखो यहां पर पानी नीचे से उस सैट निकलता है उस तरफ आपने वहां पर आगे देखा था एक पुल था जिसमें हम नीचे से नैर की नीचे से पुल था जिससे हम उस पार जा सकते थे अब आप यह भी देख सकते हो यहां से पानी नीचे से उस पार जाता ह देखो दोस्तों कि उस पार का पानी निकालने के लिए भी यहां बना रख्या काफी वड़ा कि यहां भी पाड़ों से काफी पानी आता है लगवग आप सोच जाएंगे पाड़ दिख नहीं रहे हैं लगवग 30-35 किलोमेटर के आसपास हैं दोस्तों अब हम जा रहे हैं अब देखते हैं आपको आपको दिखाएंगे देखो दोस्तों हम उपर गए थे दोस्तों उपर आपको दिखाया था काफी आप में तो ट्रल लग रहा था लेकिन आप भी कभी अगर हमारे साथ आएंगे या अगर आप कभी भी उत्तराखंड आएं और खटीमा एरिया में आएं तो यहां पर यह देखने जरूर आएं दोस्तों वो डड़का भी उस पार गया है इस पुल्स चड़के देखो वह भी बहुत साइद यहीं का है तो उसे तो कोई डर नहीं लग रहा है लेकिन जब हम चड़े थे तो हमारे तो हवा गोल हो गई थी दोस्तों मत मुचो यार इतना डर लग गया था कि यार हवा निकल चुकी थी मेरी तो दोस्तों क्यों नहीं मेरी के आप यह के बहुत कह रही थे घुमने ले जाओ घुमने ले जाओ आज मैं जो गुमाने लेके आया हूं धनिया पुल मौत का ब्रिज बिलकुल जब उसके उपर मैं चड़ा था तो मेरे तो हवा निकल गई थी दोस्तों कसम से उपर हवाएं आने लगी थी कि और आप लोगों को और भी कुछ दिखाएंगे दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो देखनी है तो हमारे के आर लव ब्लॉग चैनल को जरूर सस्क्राइब करें जिससे आपको अच्छे अच्छी वीडियो देखने को मिल जाएं और हमारे बैल आइकन भी जरूर प्रेस कर दें जिससे नोटिफिकेशन में आने वाली फ लोगों को दिखाएंगे दर्स फाइनली मेरी लेंगेश थोड़ी अपनी लेंगोशे हो जाती रेमिक्स बन जाती जिस से आप व yapmış नी प спорт और पर सकते हैं और यहां काफी मज़ा आ रहा है तो यह ठंडा लग रहा है श्रक्राइस पानी भी और ठंड तो हई है उसा पजिए से और भी धंडा लगे लिए टोस्तों आप तो मेरी आवान निकल गई थी कसम वह बात कभी नहीं बोलूगा लेकिन मेरी मैडम को तो यह उखार उखार सब तर जा रहा हूं वहां पर मंदीर दिख़ए इस वजए से आपको मंदर भी दिखा देते हैं पहले कभी आए लेकिन इसमिंदीर कभी संे किया था लेकिन अभी अब यह यह तरह तरव देखा तो मंदिर समय घ्लक आकिंदा यह मंदिर भी है काफी चोड़ा सा मंदिर है लेकिन मंदिर तो मंदिर होता है चाहें चोटा बड़ा हो कोई साथ ही कि देखो सिव मंदिर सिवाला देवीपुरा मजगाउं धनुस्पुल यह देखो दोस्तों यहां पर पलब कोई यहां पर टूरिस्ट आते हैं तो उनके लिए की विवस्ता भी कर दिए कि अब जय हनुमान जय हो आपको और आपको देखो दोस्तों पुल यहां से काफी अच्छा दिख रहे हैं ना दोस्तों अब हम घर निकलते हैं क्या काफी टैम हो गया है और आपको दिखा भी दिया है दोस्तों इसे बोल रहा हूं यह पुल इसी नहर पर पुल और जो पतला पुल उसे बोलते हैं वह पतला पुल है लगबाग ट्रेंड की पटरी के बराबर है वह पुल मतलत जितना हम चल रहे ह अगर आपको इच्छा है उस पुल देखने की तो हम अगले ब्लोक में आपको जरूर दिखाएंगे लगबाग जितना थे दिख रहा है जो हम जिसमें चल रहे हैं उतना ही चोड़ा है वह और इस नहर के बीचो बीच में है रहते बीचCην नई रहते उफ़ोंक्त में चलने से क्वैद काफी डगते हैं सब्सक्राइब और अब करना देख को देखाते हैं, अब अपने इस आता एशा रहा है यह देखो दोस्तो इसका भी वीडियो हम आपको जल्द ही लाएंगे हमने इसमें काफी मोडिटिकेशन किया है आप देख सकते हैं इसका हिंडल भी हमने यह आर वन फाइब का लगाया था क्योंकि इसका वीडियो तो हमने बना रखा है लेकिन अफ्लोड नहीं किया है चलो चलते हैं दोस्तो अब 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 दोस्तो वीडियो जाता लंबी हो जाई की इसलिए वीडियो को हैंई पे समाप्त करते हैं दोस्तो अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक एंड सास्क्राइब जरू करें और दोस्तो बेल आइकन भी प्रेस कर दें जिससे आपको वीडियो में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्दी मिल जाए थाइंक्यू धन्यवाद दोस्तो वाइओ जल्दी मिल जल्दी मिल जल्दी जल्दी करें